नमस्कार, RS Annapurna kitchen में आपका स्वागत है। आज हम व्रत के लिए sama chawal ki kheer बना के तैयार करेंगे। आप इसे व्रत में फटाफट बना के खा सकते हैं। बहुत जल्दी बन के तैयार होती है और बहुत टेस्टी भी बन के तैयार होती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। हमने sama chawal ले लिया है। इसे हमने धोकर दो तीन पानी से धोकर 20 मिनट के लिए भिगो दिया था। sama chawal को भगर, वरई, मोरधन और अलग-अलग जगह पे अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है। इसे व्रत का चावल भी कहा जाता है। हमने आधा लीटर दूध गर्म करने के लिए रख दिया है और इसे हम अच्छे से गर्म करेंगे उबाल आने तक। जब दूध गर्म हो जाए तो उसके ऊपर जब मलाई पड़ती है उसे हमने नहीं पड़ने देना है, तो इसलिए हमने बीच-बीच में इसे चलाते रहा है। और जब इसमें अच्छे से उबाल आ जाए तब हम इसमें डाल देंगे ये समा का चावल। अच्छी तरह मिक्स करेंगे और इसे हमें बीच-बीच में चलाते रहना है क्योंकि ये नीचे तली में जाके बैठता है तो जल भी सकता है, इसीलिए हमें इसे चलाते रहना है। और इसे हमें चलाते चलाते इस तरह गाढ़ा कर लेना है। देखिए अब ये चावल जो इसमें का फूलने लगा है अच्छी तरह। जब ये अच्छे से चावल इसमें फूल जाए तब हम इसमें डालेंगे किशमिश और थोड़ा सा काजू काट के डालेंगे। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद है उसे आप डाल सकते हैं। ये जल्दी से खीर बनके तैयार होती है। देखिए अभी बिल्कुल अच्छी तरह से पक चुका है, गाढ़ा हो चुका है। तो इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी डालने से ये खीर और अच्छी बनती है। अगर आपको घी पसंद नहीं तो आप ना डालें। अब देखिए हमारा ये खीर पकते पकते बिल्कुल गाढ़ा हो चुका है। आप इस तरह उठाएँ चम्मच में तो दूध और जो चावल है एक है, अलग-अलग नहीं है, बिल्कुल घुल गया है एक में। तो अब इसमें डाल देंगे वन फोर्थ कप हमने शक्कर डाला है, वन फोर्थ कप हमने sama chawal भी डाला है। इतना मीठा ठीक है, अगर आपको और ज़्यादा लगता है तो आप और डाल सकते हैं शक्कर। अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे इलायची पाउडर। शक्कर डालने के बाद हमने पाँच मिनट पका लिया, उसके बाद में इलायची पाउडर डाला है और मिक्स करके अब गैस बंद कर देंगे, ढक देते हैं ताकि इलायची का फ्लेवर अच्छी तरह खीर में आ जाए। पाँच मिनट के बाद हम इसे सर्व करेंगे और जो भी पसंद है आपको ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। हमने बादाम और पिस्ता काट के डाल दिया है। तो आप भी इसी तरह व्रत में फटाफट sama chawal का खीर बनाएँ, खाएँ। इसे बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और टेस्टी भी बनके तैयार होता है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।